नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत 16 जिलों में भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इन पदों के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, आप लोगों का चयन किस प्रकार से किया जाएगा और पर मंथ सैलरी कितना दिया जाएगा और इन 16 जिलों में कितने कितने पदों पर भर्ती किया जाना है, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो विज्ञापन जारी किया गया राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत एक सौ बयासी पदों पर भर्ती किया जाएगा 16 जिलों में। जो भी इच्छुक आवेदक आवेदन करना चाहते हैं, आवेदन करने की जो प्रारंभिक तिथि है 25 फरवरी 2022 से लेकर अंतिम तिथि 5 मार्च 2022 शाम 5 बजे तक आप लोग आवेदन कर सकते हो। और दोस्तों, जो आप लोगों को आवेदन करना होगा वो ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन करना है। यहाँ पर आप लोग यहाँ देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है, यहाँ पर जाके आप लोगों को ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन करना है। आप लोग यहाँ इसी के नीचे पद का नाम देख सकते हो, चिकित्सा अधिकारी के टोटल एक सौ बयासी पदों पर भर्ती किया जाएगा। और आप लोग वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितने पदों पर भर्ती किया जाना है। और दोस्तों, आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ ये है कि जो हैंडीकेप निशाकजन है उनका भी यहाँ भर्ती किया जाएगा। यहाँ पर आप लोग डिटेल से पढ़ सकते हो। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता और अर्हताएं, वेतन कितना दिया जाएगा, आप लोग यहाँ पर डिटेल से पढ़ सकते हो। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए एमबीबीएस पास होना चाहिए, या फिर ये योग्यता नहीं है तो भारतीय चिकित्सा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त समस्त डिग्री होना चाहिए। और दोस्तों, जो सेवानिवृत्त चिकित्सा अधिकारी हैं उनको प्रथम प्राथमिकता दिया जाएगा। ये आप लोगों के लिए जो सेना से रिटायर्ड हैं उनके लिए ये गुड न्यूज़ है कि उनको ही प्रथम प्राथमिकता दिया जाएगा। और भी यहाँ पर अन्य योग्यताएं हैं, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो। और जो आप लोगों को पर मंथ वेतन दिया जाएगा अंठावन हज़ार एक सौ रुपये से लेके चौंसठ हज़ार तीन सौ पचास रुपये तक आप लोगों को पर मंथ वेतन दिया जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों अन्य यहाँ योग्यता दिया गया है, आप लोगों को ये डिटेल से पढ़ लेना है। उसी के बाद आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। और दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट, अभ्यर्थी को ऑनलाइन आवेदन करते समय निम्न अंकित दस्तावेजों को अपलोड करना अनिवार्य होगा। तो दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दस्तावेज यहाँ पर दिया गया है। आप लोगों को जब आप लोग ऑनलाइन आवेदन करोगे तो आप लोगों को ये सभी दस्तावेज डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। यहाँ डिटेल से बताया गया है, आप लोग यहाँ देख सकते हो।
और इस पद के लिए न्यूनतम आयु मांगा गया है एक जनवरी 2022 को 21 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए और अधिकतम 70 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। जो आयु की गणना किया जाएगा एक जनवरी 2022 के आधार पर किया जाएगा। और आप लोगों से कितना आवेदन शुल्क लिया जाएगा आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। विकलांग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला वर्ग से तीन सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क लिया जाएगा। अन्य पिछड़ा वर्ग से छः सौ पचास रुपये, जनरल कैटेगरी से छः सौ पचास रुपये का आवेदन शुल्क लिया जाएगा। और दोस्तों आप लोगों को आवेदन शुल्क किस प्रकार से पे करना है यहाँ पर डिटेल से बताया गया, आप लोग वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हो। और दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट, आप लोगों का चयन किस प्रकार से किया जाएगा यहाँ पर पॉइंट वाइज दिया गया है। आप लोगों को ये डिटेल से पढ़ लेना है, उसके बाद ही आप लोग आवेदन करें। और दोस्तों आप लोग यहाँ देख सकते हो किस जिले में कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा, यहाँ पूरा डिटेल से बताया गया है। बलौदाबाजार भाटापारा में तीन पद पर भर्ती किया जाएगा, बस्तर में चार पद, बिलासपुर में टोटल चौदह पदों पर भर्ती किया जाएगा, धमतरी में छः पद, दुर्ग में सत्ताईस पदों पर भर्ती किया जाएगा, जांजगीर चांपा में एक पद, कांकेर में दो पद। इसी प्रकार कबीरधाम में चार पदों पर भर्ती किया जाएगा, कोरबा में टोटल उन्नीस पदों पर भर्ती किया जाएगा, महासमुंद में चार पदों पर भर्ती किया जाएगा, मुंगेली में दो पद। इसी प्रकार रायगढ़ जिला में छः पद पर भर्ती किया जाएगा और रायपुर में टोटल छिहत्तर पदों पर भर्ती किया जाना है। राजनांदगांव में तीन पद और सरगुजा जिला में टोटल आठ पदों पर भर्ती किया जाएगा। इस प्रकार कुल एक सौ बयासी पदों पर भर्ती किया जाना है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके देख सकते हो, या फिर आप लोग यहां देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है, यहां पर जाके आप लोग जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन विज्ञापन है आप लोग डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ सकते हो। और इस विज्ञापन से संबंधित, इस नोटिफिकेशन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।